Hello, good afternoon to one and all present in this lecture. मैं captain Dr. Vinod Kumar Bairwa, associate professor of English and associate NCC officer, Vanraj battalion, government college Bandikui, फिर आपके सामने नया लेक्चर लेकर आया हूँ प्राथमिक चिकित्सा के ऊपर। प्राथमिक चिकित्सा जो कि एनसीसी के पास कोर्स में चलता है, basics of first aid in common medical emergencies. अब ये प्राथमिक चिकित्सा क्या होती है, इसकी परिभाषा क्या है, इसके उद्देश्य क्या है, इसके गोल्डन रूल्स क्या हैं, कब दी जानी चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इसमें कौन-कौन से सिद्धांत हैं, इनके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। प्राथमिक चिकित्सा किसी भी घायल व्यक्ति या बीमार व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाने से पहले उसकी जान को बचाने के लिए हमारे द्वारा जो किसी भी प्रकार के उपाय किए जाते हैं, जो भी एफर्ट्स मैनेज किए हुए हैं, उसको हम प्राथमिक चिकित्सा कहते हैं। लेकिन उस आपातकाल के दौरान उस व्यक्ति की जान को बचाने के लिए जो भी आसपास का जो जोन है, उन, उनमें से जो भी रिसोर्सेज अवेलेबल है, हमको उनका यूज करके उसको जल्द से जल्द उसको आराम मिल सके, उस इमरजेंसी में हम क्या कर सकते हैं ये हमें पता होना चाहिए। लेकिन इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण पता हमें ये होना चाहिए कि हमें उस दौरान क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि कई बार उस गलत चिकित्सा पद्धति की वजह से जो डिजीज्ड वन है, जो घायल है, उसकी जान जा सकती है। तो प्राथमिक चिकित्सा विभिन्न स्थितियों में दी जा सकती है, विभिन्न इमरजेंसी स्थितियों में दी जा सकती है, जैसे दम घुटना, जैसे कोई व्यक्ति पानी में डूब जाता है तो दम घुट जाता है, फांसी लगने के कारण या सांस नली में किसी बाहरी चीज़ के अटक जाने के कारण अक्सर जो है इस तरीके की दिक्कत आती है। हार्ट अटैक, खून बहना, शरीर में जहर का असर होना, जल जाना, हीट स्ट्रिक्ट, अत्यधिक गर्मी सनरेज के कारण हो सकता है, पानी में कमी के कारण, शरीर में पानी की कमी के कारण हो सकता है, बेहोश, कोमा, फ्रैक्चर, किसी जानवर के काटने पर, ये इस तरीके की जो दिक्कतें हैं इस दौरान जो असिस्ट किया जाता है वो प्राथमिक चिकित्सा के अंदर आता है। अब प्राथमिक चिकित्सा की परिभाषा क्या है? किसी भी घायल या बीमार व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाने से पहले उसकी जान को बचाने के लिए जो कुछ हम कर सकते हैं उसको प्राथमिक चिकित्सा कहते हैं। प्राथमिक चिकित्सा के लिए तीन प्रमुख उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य घायल व्यक्ति की जान को बचाना, बिगड़ी हुई हालात से उसको बाहर निकालना और जो तबीयत है उसमें सुधार लाना, उसके तबीयत में सुधार को बढ़ावा देना, ये हमारा उद्देश्य होता है। अब प्राथमिक चिकित्सा के कुछ गोल्डन थम्स रूल्स हैं जो कि आपके सामने यहाँ पर दिए हुए हैं। इसमें सबसे पहले पहला और फारमोस्ट जो गोल्डन थंब रूल है वो ये है कि जो जल्द से जल्द दुर्घटना वाले स्थान पर पहुँचे ताकि आप उस व्यक्ति की मदद कर सकें। अनावश्यक प्रश्न ना पूछें, पर समय बर्बाद नहीं करें अनावश्यक प्रश्न पूछ करके। चोट के कारणों का पता करें। चोट लगने वाले जो रोगी है उसको उस वस्तु से अलग करें, जैसे कि कोई मशीन गिर गई है, आग के टच में आ गया तो उसको आग से अलग करना है, बिजली के तार से अगर उसको जो electric shot लग गया है तो उसको अलग करना है, जहरीला कीड़ा है या अन्य कोई वस्तु है उसको उसको व्यक्ति को, रोगी को अलग करना चाहिए। पता लगाया कि मरीज मर गया है या जीवित है, बेहोश है, पता लगाएं। उसको पहले प्राथमिक उपचार करने से पहले आपको उसके कार्डियक नियमों का, उसका फंक्शन को ठीक से करें, उसको सांस लेने में मदद करें, चोट लगी है तो उसका खून जो बह रहा है तो उसको बंद करने में उसकी मदद करें, जल्द से जल्द उसको हॉस्पिटल पहुंचाएं, रोगी का रिकॉर्ड और घटना का विवरण रखें, जहां तक संभव हो सके मरीज को गर्म और आरामदायक स्थिति में रखने का प्रयास करें। विशिष्ट उपकरणों की प्रतीक्षा का उपकरणों की प्रतीक्षा करने के बजाय जो बेस्ट पॉसिबल अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उनका बेस्ट यूटिलाइज करके उसको मैक्सिमम कंफर्ट जोन में पहुंचाएं ताकि रोगी को लगे कि वो सेफ जोन में है। और यदि रोगी होश में है तो उसे आश्वस्त करें, उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करें कि आप पूरी तरीके से सेफ जोन में है, हम आपके साथ में, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब प्राथमिक चिकित्सा के कुछ एक प्रिंसिपल्स हैं, कुछ एक सिद्धांत हैं जो आपके यहाँ पर सामने दे रखे हैं मैंने। पहला है सांस की जांच करें और एबीसी नियमों का पालन करें। ये एबीसी नियम क्या होता है? A for airways, B for breathing and C for circulation. ABC का पालन करें। चोट लगी है तो रक्त बह रहा है तो रक्त को रोकने का प्रयास करें, ब्लीडिंग को स्टॉप करने का प्रयास करें। घायल व्यक्ति को सदमा लगा है तो उसे समझाएं, सांत्वना दें। अगर व्यक्ति बेहोश हो तो उसको होश में लाने का प्रयास करें। अगर हड्डी टूट गई है तो उसको सीधा करें, दर्द कम करने का प्रयास करें, जल्दी से जल्दी घायल व्यक्ति को हॉस्पिटल ले जाने का प्रयास करें। अब प्राथमिक चिकित्सा में एबीसी क्या है जिसके बारे में मैंने आपको चर्चा की। तो ए फॉर एयरवेज यानी कि श्वास नली की जांच, बी फॉर ब्रीदिंग यानी कि सांस की जांच, सी फॉर सर्कुलेशन यानी रक्त संचार की जांच। अब एयरवेज श्वास नली की जांच। श्वास नली में रुकाव खासकर बेहोश लोगों में जो जीभ के कारण हो सकती है, क्योंकि बेहोश व्यक्ति के बेहोशी के बाद व्यक्ति के मुंह में जो है मांसपेशियां ढीली पड़ जाती हैं। ढीली पड़ने के कारण जीभ जो है पिछले हिस्से में गिर जाती है, जिसकी वजह से श्वास नलिका ब्लॉक हो जाती है और श्वास नलिका ब्लॉक हो जाती है तो उसको सांस लेने में दिक्कत होती है, ब्लॉकेज आ जाता है। अतः श्वास नलिका की जांच करें और सबसे पहले अपनी उंगलियों की मदद से जीभ को पकड़ करके उसके नॉर्मल लेवल तक लेके जाएं और उसके पश्चात ये सुनिश्चित कर लें कि श्वास नलिका में और किसी प्रकार का रुकाव नहीं है, ताकि उसको सांस आसानी से ले सके। सांस की जांच, सबसे पहले अपने कान को घायल व्यक्ति के मुंह के पास ले जाएं, उसकी सांस की आवाज़ को सुने, महसूस करें, छाती की ओर देखें, अप एंड डाउन हो रही है कि नहीं है। अगर वो सांस नहीं ले रहा है तो उसको माउथ टू माउथ ब्रीदिंग देने का प्रयास करें और घायल व्यक्ति को पीठ के बल सीधा लेटा करके उसको मुंह खोल करके अपने मुंह से हवा भरें। तीसरा है सर्कुलेशन, रक्त संचार। अब बारी आती है रक्त संचार की, तो सबसे पहले घायल व्यक्ति की नाड़ी को जांचें। आपको जांच करने में पाँच से दस सेकंड लग सकते हैं, लेकिन आप ध्यान रहे कि उसकी आर्टलरी जो है, गर्दन के जो कोना है या कान के नीचे का पार्ट है, वहाँ पर आप उंगलियाँ रखें, उसकी पल्स रेट को जांचने की कोशिश करें, प्रयास करें कि उसकी धड़कन चल रही है कि नहीं चल रही है। अगर नहीं चल रही है तो उसको माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन देने के प्रयास करें। उसकी धड़कन नहीं चल रही हो तो बिना देरी किए उसको जो है कार्डियोपल्मोनरी जिसको बोलते हैं, हाथ से दबाव डाल करके छाती के ऊपर हाथ रख करके चार बार तेज़ी से दबाएं, जिससे कि उसका सांस लेने में आसानी हो सके। अब इस बार मुंह से हवा देने के बाद मरीज को दो व्यक्ति होने चाहिए, एक व्यक्ति मुंह से उसके मुंह में हवा दे और दूसरा व्यक्ति अपने एक हाथ के ऊपर दूसरा हाथ रख करके ज़ोर ज़ोर से चार बार उसको दबाए, तो घायल व्यक्ति जो सांस नहीं ले पा रहा है तो वो सांस लेना शुरू हो जाएगा। तो उसके लिए माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन और कार्डियोपल्मोनरी बहुत ज़रूरी है। अब ये कर, करने से पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि प्राथमिक चिकित्सा देते समय हमें प्रयास ये करना चाहिए कि इन्फेक्शन से बचे, कम से कम इन्फेक्शन हो। तो उसके लिए First Aid में ये बातों का ध्यान रखना चाहिए कि किसी भी डिसीज पर्सन के पास में जाने से पहले आपको साबुन से अच्छे तरीके से हाथ धोने चाहिए, दस्तानों का यूज होना चाहिए ताकि क्रॉस इन्फेक्शन नहीं हो। खुले हाथों से रक्तजनित संक्रमण जैसे hepatitis B, C, H I V, AIDS के चांस हो सकते हैं। वायरल बीमारियां एक दूसरे के व्यक्ति के खून में मिलने के कारण हो सकती हैं, इसलिए हमें इससे बचना चाहिए। नेक्स्ट आता है प्राथमिक स्वास्थ्य पेटिका या प्राथमिक चिकित्सा पेटी। इसके अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, तो ये स्लाइड में आपके पास एक पिक्चर, पिक्चर है, इसके अंदर आपको दिया गया है कि प्राथमिक जो चिकित्सा पेटी है इसमें तीन चीज़ों का महत्वपूर्ण होना चाहिए, ABC, equipment kit, trauma injury kit और प्रमुख दवाइयाँ। अब ABC, airways breathing circulation equipment kit के अंदर क्या-क्या होने चाहिए? मुंह के लिए मास्क, चेहरे के लिए फेस शील्ड, रक्त ब्लड प्रेशर जो प्रेशर मेजरमेंट कफ है वो होना चाहिए, स्टेथोस्कोप और इमरजेंसी नंबर। इसके साथ साथ आपकी पेटी के अंदर जो चीज़ें होनी चाहिए, जैसे उसमें स्प्रिट है, अल्कोहल है, बैंडेड है, रुई है, रूब के स्वैब्स हो सकते हैं, iodine lotion, bandage, S two O two hydro hydrogen peroxide. लेकिन ध्यान रहे हाइड्रोजन पेरोक्साइड कभी भी कटे हुए स्थान पर नहीं लगाएं, उससे कि जलन की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। दूसरा, ट्रॉमा इंजरी किट, आघात या चोटों की पेटी की सामग्री। अब इसके अंदर क्या क्या होनी चाहिए, इसमें मोस्ट प्रोबेबली बैंडेज होती है, जहाँ पर भी आपके कट लगा है, ट्रॉमा इंजरीज हुई है, उसको चिपकाने के लिए आपके पास प्लास्टर होना चाहिए, मस्कलिन होनी चाहिए, ड्रेसिंग सामग्री, एजी वन आई पैड हो सकता है, गॉज पैड हो सकते हैं, आपका टेफ्लॉन लेयर वाला पैड हो सकता है, पेट्रोलिज्म गोड्स हो सकता है, बैंडेज हो सकती हैं, ट्रिपल लेयर बैंडेज हो सकती हैं, रोलर बैंडेज हो सकते हैं, इलास्टिक बैंडेज हो सकती है ताकि मांसपेशियों में खिंचाव कम से कम हो, घाव को भरने में मदद मिल सके, वाटर प्रूफ बैंडेजिंग होनी चाहिए। और एक क्या होती है ट्रायंगुलर बैंडेजिंग, जो कि आपका रक्तरोधी होती है, इसमें जल्द से जल्द रक्त के दबाव को कम से कम करने का प्रयास करती है। जो है बटरफ्लाई क्लोस्प्रे स्ट्रिप्स होनी चाहिए, सलाइन होना चाहिए, साबुन होना चाहिए, सेवलॉन, आपका डिटोल आपके पास लोशन इस तरीके के होने हैं। जले हुए जो घाव है उसके लिए बर्न ड्रेसिंग, ठंडे जेल पैकेज होने चाहिए, एलोवेरा पैकेज होने चाहिए, एंटीबायोटिक्स होनी चाहिए, कैंची, सीजर वगैरह आपके पास होनी चाहिए। थर्ड वन जो है दैट इज़ प्राथमिक चिकित्सा स्वास्थ्य किट के लिए ज़रूरी जो है दवाइयाँ होनी चाहिए। उन दवाइयों में जो है हम दर्द को दूर करने वाली जैसे डाइक्लोफेनिक हो सकता है, ऐसा एक्लोफेनिक हो सकता है, पैरासीटामोल हो सकता है, ये दर्द को दूर करती हैं, तो ये होना बहुत ज़रूरी है। आ, दिल का दौरा पड़ने पर आ, आपको आराम के लिए दवाइयाँ जैसे एस्प्रिन, है, सोर्टबरेट, नेट्रोलाइजिन, ये आपके पास होनी चाहिए। कुछ एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट जैसे Neosporin, aloe vera gel, clobetasol sol, ये आपके पास होने चाहिए। घाव को साफ़ करने के लिए एंटीबैक्टीरियल लोशन जैसे Dettol, Savlon, hydrogen peroxide, S two O two होना चाहिए, पर ध्यान रहे जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड है कटे हुए स्थान पर नहीं लगाएं। अस्थमा के रोगियों के लिए दवाई जैसे एस्थलिन इनहेलर होना चाहिए, डेरीफाइलिन, साल्बुटामोल ये होने चाहिए। दस्त को रोकने के लिए ऑफ्लॉक्सिन, मेट्रोनाइजर, मेट्रोनाइडोजोल होना चाहिए, लेप्रामाइड होना चाहिए, lactic acid, Vaseline, O R S घोल ये होने चाहिए। इसके अलावा उल्टी को रोकने के लिए मेटोक्लोप्रामाइड होना चाहिए, ऑन्डन ऑन्डनसेट्रॉन जो है वो दवाई आपके, ये प्रमुख दवाइयाँ आपके पास में होनी चाहिए। अब प्राथमिक चिकित्सा के अंदर जो चोट या घाव में चोट लग जाना हो, घाव हो जाने पर प्राथमिक चिकित्सा के लिए क्या करना चाहिए, तो ये अब हमें देखना है। तो इसके लिए सबसे पहला ये है कि First Aid किट के जो ब्लीडिंग हो रही है उसके लिए First Aid किट में क्या होना चाहिए कि कोशिश करें कि तुरंत प्रभाव से जो डिजीज पर्सन है उसको हॉस्पिटल लेके जाए। घाव अगर बहुत गहरा हो तो 10 मिनट के बाद भी नहीं रुके तो कुछ एक स्टेप्स को फॉलो करें, लेकिन ध्यान रहे वहीं रुके हुए नहीं करना चाहिए। जब व्यक्ति को आप हॉस्पिटलाइज हॉस्पिटल के ऑन द वे हैं तो उस दौरान आपको ये चीज़, कुछ एक चीज़ें करनी है जो आपके सामने है कि सबसे पहले ब्लीडिंग को रोकने का प्रयास करें, चोट के स्थान पर रुई कपड़ा जोर से दबा करके रखें ताकि क्लोटिंग्स बने। अगर क्लोटिंग एक बार बन जाएंगे तो उसकी वजह से ब्लड रुक जाएगा। घाव को साफ करें, चोट या घाव को साबुन या गुनगुने पानी से धोएं। कटे हुए या खुले हुए स्थानों पर हाइड्रोजन पेरोक्साइड ना डालें क्योंकि जलन होती है। चोट पर एंटीबायोटिक मरहम लगाएं, बैंडेज बांध दें। अगर आगे की चिकित्सा के लिए घायल व्यक्ति को नज़दीकी अस्पताल में पहुंचाएं ताकि उसको कम से कम परेशानियों का सामना करना पड़े। <clears throat> दूसरा है जो है हड्डी टूटने पर, यानी कि फ्रैक्चर, ब्रोकन बोन <coughs> होने पर क्या क्या है। हड्डी टूटने पर कुछ एक थंब रूल्स हैं जो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। पहला, अगर आदमी बेहोश है तो उस होश में लाने के लिए एबीसी रूल्स का फॉलो करें। अगर कहीं खून निकल रहा है तो ब्लीडिंग को बंद करने के प्रयास करें। अगर घायल व्यक्ति को सदमा लगा तो सबसे पहले सदमे के लिए प्राथमिक चिकित्सा दें, आराम से बात करें, उसको सांत्वना दें कि हम आपके साथ में हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा आपको तकलीफ़ नहीं होगी, आपके फैमिली मेम्बर्स को हमने इन्फॉर्म कर दिया है। अगर आपको लगता है कि कोई हड्डी टूट गई है, पहले से उसको सीधा करें, गत्ता लगाएं और उसको सीधा दे करके बैंडेज से बांध दें। चोट के स्थान पर प्लास्टिक बैग में बर्फ़ रख करके उसको हील अप करें। जल्द से जल्द मरीज़ को हॉस्पिटल पहुंचाएं। ध्यान रहे, हड्डी टूटने के कारण, हड्डी टूटने का कारण मोस्ट प्रोबेबली तो एक्सीडेंट होता है या फिर गेम्स होता है, लेकिन कई बार ये जानलेवा हो सकता है, इसलिए इसमें किसी भी तरीके की देरी नहीं करें। तीसरा आता है electric shot, बिजली के करंट के लग जाने के कारण। अब बिजली का करंट जो electric shot है, ये electric shot जानलेवा होता है, लेकिन ये वोल्टेज के हिसाब से डिपेंड करता है। ये शॉक इतना खतरनाक हो सकता है कि आपके अंदरूनी पार्ट जो है शरीर के वो जल सकते हैं और ये पूरी तरीके से जानलेवा होता है। Electric shot लगने पर आप कुछ एक लक्षण हैं जो आपको दिखाई देते हैं। इसमें यह है कि बहुत ज़्यादा जलन होती है, उलझन में पड़ जाता है इंसान, सांस लेने में तकलीफ़ होती है, हार्ट अटैक हो सकता है, मांसपेशियों में दर्द होता है, दौरा पड़ता है, बेहोश हो जाता है। अब इसमें यह है कि ऐसे व्यक्ति को अब क्या चिकित्सा देनी चाहिए, तो उसके लिए सबसे पहले व्यक्ति को उस इलेक्ट्रिक जो तंत्र है जिसकी वजह से स्रोत है जिससे कि उसको झटका लगा है उसको बंद करें। अगर नहीं बंद हो सके तो सूखी लकड़ी, प्लास्टिक बैग, कार्डबोर्ड से उसको अलग करने का प्रयास करें ताकि वो व्यक्ति उसके कांटेक्ट से दूर हो सके। अगर व्यक्ति होश में न आए तो एबीसी रूल को पालन करें, वही एयरवेज, ब्रीथिंग एंड सर्कुलेशन। चोट लगे हुए स्थान पर बैंडेज लगाएं और जले हुए स्थान को साफ कपड़े से ढक दें। जल्द से जल्द मरीज को हॉस्पिटल पहुंचाने का प्रयास करें, क्योंकि इसमें हम लोग बहुत ज़्यादा अपनी तरफ से कोई मदद व्यक्ति को नहीं पहुंचा सकते, लेकिन सही समय पर सही हेल्प मिल जाए और हॉस्पिटलाइज हो जाए और उसको तुरंत मेडिकल एड मिल जाए तो वो निश्चित रूप से उसकी जान बच सकती है। चौथा है जल जाने पर चिकित्सा, सॉरी जाने पर लिखा है मैंने इसमें, जल जाने पर प्राथमिक चिकित्सा।
अब इंसान कई प्रकार से जल सकता है, गर्मी से हो सकता है, आग से हो सकता है, रेडिएशन से हो सकता है, हैं, और भी बहुत तरीके की सूर्य की किरणें हो सकती है, रासायनिक पदार्थ, गर्म पानी है, इनसे आदमी जल जाता है। अब जलने की तीन डिग्रियाँ हमने आपके सामने यहाँ दी हैं, first degree burn, second degree burn और third degree burn. First degree burn, इसके अंदर चमड़ी की पहली लेयर जो है वो जलती है, वो लाल हो जाती है, दर्द बहुत होता है, थोड़ा सूजन आता है, त्वचा छूने पर सफ़ेद हो जाती है और जला हुआ भाग एक या दो दिन में बाहर निकल आता है और घाव को भरने में तीन से छः दिन का वक्त लगता है। लेकिन इसमें हमको क्या करना चाहिए, हमें इसमें ख़ास बात यह है कि जले हुए स्थान को पानी में पाँच मिनट तक ठंडे पानी में डुबो करके रखना चाहिए, जिससे सूजन और जलन कम होगी। एलोवेरा क्रीम या एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट लगाएं, हल्के से बैंडेज बांधें, दर्द को कम करने वाली दवाइयाँ खाएं और तुरंत प्रभाव से डॉक्टर के संपर्क में जाएं, डॉक्टर से बात करें। सेकंड डिग्री बर्न, इसमें त्वचा की सेकंड लेयर भी जल जाती है, यानी कि थोड़े मोटे आकार में जल जाती है, जिससे दर्द बहुत ज़्यादा होता है, फपोले पड़ जाते हैं, छाले निकल आते हैं, बहुत ज़्यादा लाल हो जाता है, सूजन आता है और घाव को भरने में दो से तीन हफ्ते का वक्त लगता है। इसमें हमको करना यह है कि जले हुए स्थान पर व्यक्ति को कम से कम पंद्रह मिनट तक पानी में डुबो करके रखना चाहिए, जिससे कि जलन कम से कम हो। एंटीबायोटिक क्रीम लगाएं, प्रतिदिन नया ड्रेसिंग करें, दर्द कम करने वाली दवाइयाँ लें और लगातार डॉक्टर और हॉस्पिटल के संपर्क में रहें। Third degree burn, third degree burn के अंदर त्वचा की तीनों लेयर जल जाती हैं। इसमें जला हुआ भाग त्वचा सफ़ेद हो जाती है, ऐसे में दर्द कम होता है और यह कहेंगे कि बिल्कुल नहीं होता है। इसमें न्यूरॉन डैमेज हो जाते हैं। रीज़न ये है दर्द क्यों नहीं होता, क्योंकि न्यूरॉन्स डैमेज हो जाते हैं और घाव बनने में बहुत ज़्यादा वक्त लगता है। तो इस थर्ड डिग्री जो बर्न है उसमें हमें जो चिकित्सा करनी है उसके लिए आप अपने पास कुछ नहीं कर सकते। आपके पास एक ही ऑप्शन है कि आप तुरंत प्रभाव से थर्ड डिग्री बर्न पेशेंट को हॉस्पिटल ले जाएं, उसके शरीर को ना छुएं, कपड़े चिपक सकते हैं, घाव पर पानी नहीं लगाएं और किसी प्रकार का ऑइंटमेंट नहीं लगाएं। यहाँ पर आपको हेल्प करने के बजाय, कुछ लगाने के बजाय चीज़ों से आपको बचना होगा। नेक्स्ट है सांप के काटने पर प्राथमिक चिकित्सा। अब सांप के काटने पर प्राथमिक चिकित्सा तो हमको ये समझना पड़ेगा कि यहाँ पर जो सांप हैं इनकी प्रजाति, मैंने तीन प्रकार की प्रजाति आपके सामने दी हैं, कोबरा, क्रेट और वाइपर। देखिए बहुत सारे जहरीले जो सांप हैं वो जहरीले नहीं होते, उनके काटने पर घाव को साफ़ किया जाए और दवाई लगाने से ही नॉर्मली इंसान ठीक हो जाता है। लेकिन जहरीले सांप के काटने पर तुरंत प्रभाव से उसको जल्द से जल्द First Aid की आवश्यकता होती है, अगर नहीं मिली तो उसकी जान जा सकती है। अब जहरीले के सांप के काटने पर सांप की प्रजाति के अनुसार जो उसके लक्षण हैं वो अलग-अलग निकल करके आते हैं। कोबरा और क्रेट प्रजाति के सांप के काटने पर न्यूरोलॉजिकल या मस्तिष्क संबंधी लक्षण दिखते हैं, जबकि वाइपर के काटने पर जो हमारी वेन्स है, रक्त वाहिनिकाएँ हैं, वो नष्ट हो जाती हैं।
सांप के काटने के प्रमुख लक्षण आपके सामने यहाँ पर दिए हुए हैं कि सांप के काटने पर निशान होता है, दर्द होता है, जो जगह पर काटा है वहाँ सुन्न हो जाता है, लाल पड़ जाता है, कटे हुए स्थान पर गर्म लगता है, सूजन आता है, सांप के काटे हुए निशान पर ग्रंथियों में सूजन आता है, आंखों में धुंधलापन होता है, सांस लेने और बात करने में बहुत मुश्किल होती है, लार बहती है, आदमी बेहोश हो जाता है, कोमा में चला जाता है, इस तरीके की दिक्कतें हो जाती हैं। अब सांप के काटने पर जो प्राथमिक स्टेप्स जिनकी हम बात करें वो कौन-कौन से हो सकते हैं। पहला, पेशेंट को आराम दें, शांत रहें, सांत्वना दें, काटे हुए स्थान को पानी से धोएं, साबुन से धोएं। आदमी जो घायल व्यक्ति है, डिजीज वन है, उसको जो जहाँ से काटा हुआ है वो आपके सीने, सीना मतलब आपकी छाती है वो ऊपर हो, दिल के नीचे की तरफ होना चाहिए और काटे हुए स्थान पर बर्फ़ का पैक लगाए जिससे कि वेनम कम से कम फैले। पेशेंट को सोने ना दे, अकेला नहीं छोड़े, हर पल नज़र रखें, होश ना आने पर एबीसी रूल का पालन करें और तुरंत प्रभाव से बिना वक्त कमाए हॉस्पिटल ले जाए। ध्यान रहे आपको ये प्राथमिक स्टेप्स जो करने हैं ये हॉस्पिटल ले जाते वक्त करने हैं, आपको अपनी तरफ से कुछ भी इसमें ऐड नहीं करना है, काटना छांटना नहीं है, नहीं तो पेशेंट की जान जा सकती है। नेक्स्ट आता है कुत्ते के काटने पर प्राथमिक चिकित्सा। देखिए, कुत्ते के मुंह के अंदर साठ से भी सिक्सटी से भी ज़्यादा प्रकार के बैक्टीरियाज और वायरस होते हैं, जिसमें से कुछ एक तो बहुत खतरनाक होते हैं, जिसमें से रेबीज है। कभी कभार किसी व्यक्ति, बिल्ली, बंदर, घोड़े आदि के काटने पर भी इन्फेक्शन का खतरा होता है। अब इस रेबीज से छुटकारा पाने के लिए आपको अगर किसी कुत्ते ने काटा है तो तुरंत प्रभाव से घाव को साबुन से कई देर तक धोएं, पाँच से दस मिनट तक धोएं, लेकिन ज़्यादा रगड़े नहीं। खून को बहने दें, रोके नहीं खून को, क्योंकि खून बहेगा तो इन्फेक्शन जल्दी से जल्दी साफ़ हो जाएगा। और तुरंत प्रभाव से हॉस्पिटल ले जाए और रेबीज़ के एंटी वैक्सीन लगाए। इस तरीके से ये हमारा जो चैप्टर है, ये लेसन है, ये ख़त्म होता है। प्राथमिक जो चिकित्सा है इसके अंदर हमको इन चीज़ों का बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये basics of first aid in common medical emergencies है। इनके अंदर अगर हमने इन चीज़ों का ध्यान रखा तो आदमी को जीवन को बचाया जा सकता है, डिजीज पर्सन को जल्दी से जल्दी अपने द्वारा हेल्प प्रोवाइड की जा सकती है। इसलिए हमें कभी भी बिना समय गवाए, बिना अनर्गल वक्त को जाया किए प्रश्न पूछे, तुरंत प्रभाव से जो सफ़र है उसकी हेल्प करें और उसको प्राथमिक चिकित्सा प्रोवाइड करें। आपने इस लेक्चर को ध्यानपूर्वक सुना, उसके लिए thank you. अब आप मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, मैं फिर दोबारा से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर के फिर आपके सामने आऊँगा। तब तक के लिए बाय बाय।